तुर्की और सीरिया में भूकम से हुई मौत का आकड़ा लगातार बढ़ता चला जा रहा है इसी वीच भारतिय सेना और NDRF की टीमों ने तुर्की में मोचा सभाल लिया है भारतिय सेना ने भूकम पर प्रभावित इलाकों में फील्ड हॉस्पिटल बना दिया है जहां खायलों का लगातार इलाज चल रहा है वही NDRF की टीमें भी रेस्क्यू में जुट गई है NDRF की तीन टीमें अलग-अलग शेत्रों में इमारतों की मलबों में जिन्दिकियों की तलाश कर रही है भारत ने ऑपरेशन दोस के तहट तुर्की को विशेश मदद भेजी है भारत की ओर से NDRF की तीन टीमें अब तक रेस्क्यू के लिए तुर्की पहुँच चुकी है इन टीमों में विशेश रेस्क्यू डॉग स्कॉड भी शामिल है इसके अलावा भारतिय सेना की मेडिकल टीम साथ ही मेडिकल किट पूरी की पूरी मौजूद है